आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
क्वेश्चन है कि डिस्क्राइब कीजिए reproductive system को female cockroach के एक लेबल डायग्राम की हेल्प से, राइट। तो cockroach के अंदर जब मैं बात करती हूँ फीमेल reproductive system की, तो क्या-क्या स्ट्रक्चर्स इसके अंदर आते हैं, क्या-क्या उन स्ट्रक्चर्स के फंक्शंस हैं, सारी चीज़ें हम देखेंगे। तो सबसे पहले तो ये सिस्टम इंक्लूड करता है एक पेयर ऑफ ओवरीज, राइट। यहाँ पे होता है पेयर ऑफ ओवरीज। क्या होता है इनका फंक्शन, क्या इनकी लोकेशन है, सारी चीज़ें देखते हैं। अब मेल में जैसे टेस्टिस होते हैं उसी तरह फीमेल्स में ओवरी होती हैं। ये एलोंगेटेड ऑर्गन्स होते हैं, एलोंगेटेड ऑर्गन्स होते हैं जो कि लेटरली एक्सटेंड कर रहे हैं, ठीक है। एब्डोमेन, जो कॉकरोचेस का जो एब्डोमेन है उसके दोनों साइड, मतलब एक इधर और एक इधर, दोनों साइड ओवरी है। ये दिख रही है हमें ओवरी, एक इधर है एक इधर है, राइट। दोनों साइड एक एक ओवरी है। और जब मैं इसकी लोकेशन की बात करती हूँ तो ये कहाँ से कहाँ तक है, ये हमारा है सेकेंड टू सेवन सेगमेंट। कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन हमसे पूछ लेता है सेगमेंट का कि कौन सी सेगमेंट से कौन सी सेगमेंट तक इसकी ओवरी है, तो हमें सेगमेंट्स याद रखनी है। अब एक ओवरी जो है वो एक लूज ग्रुप है किन चीजों का, eight long and thin and light yellow ovarian tubules का। मतलब इन ओवरीज के अंदर क्या है, हम कह सकते हैं कि जब मैं बात करती हूँ ईच ओवरी की, तो ईच ओवरी एक लूज ग्रुप है किसका, eight long thin and light yellow ovarian tubules का। ओवेरियन ट्यूब्यूल्स का एक ढीला सा ग्रुप, मतलब कंपैक्टली नहीं अरेंज है, वो थोड़ा लूजली पैक्ड है, उन ट्यूब्यूल्स से मिलकर हमारी बनती है ओवरी। अब इन ओवेरियन ट्यूब्यूल्स को मैं एक और वर्ड कह सकती हूँ विच इज ओवेरियोल्स, राइट, जिनकी वॉल जो है वो काफी फ्लेक्सिबल होती है। तो ये तो हमने बात कर ली ओवरीज की, लोकेशन हमने पिक्चर में देख ली कहाँ पर है। इसके बाद आते हैं हम दूसरे पार्ट पर, और इसके अंदर होते हैं ओविडक्ट्स, ओविडक्ट्स, राइट। अब ओविडक्ट्स देखते हैं ये क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं। ओविडक्ट्स की जब मैं बात करती हूँ तो यहाँ पर एट ओवेरियोल जो हमने अभी पढ़े ओवरी के, वो पोस्टीरियरली ज्वाइन होते हैं एक साथ और एक छोटी सी थिक मस्कुलर ओविडक्ट बनाते हैं, यानी कि फेलोपियन ट्यूब होती है जैसे ह्यूमंस के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो हमारे एट ओवेरियोल्स हैं ये ज्वाइन होते हैं, ज्वाइन होकर ये क्या बनाते हैं, एक स्मॉल And muscular oviduct, ठीक है। यहाँ पर देखते हैं ओविडक्ट कहाँ है, ये हमारा रहा ओविडक्ट। ये देखिए यहाँ से ये छोटे छोटे आ रहे हैं, ये आके यहाँ पर ज्वाइन होकर एक ओविडक्ट बना रहे हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं ओविडक्ट के बाद जो स्ट्रक्चर्स इसके अंदर फीमेल reproductive सिस्टम के अंदर इन्वॉल्व होते हैं कॉकरोचेस में, उनमें आता है अगला वजाइना, ठीक है। तो वजाइना के अंदर क्या होता है, दो ओविडक्ट, ये ओविडक्ट जो है ये दो होते हैं, पेयर होता है ओविडक्ट का भी। अब जो ये दो ओविडक्ट्स हैं ये भी जुड़ जाते हैं, ठीक है। ये आगे चल के ज्वाइन होंगे, ज्वाइन होंगे, ये कौन सी सेगमेंट में ये ज्वाइन हो रहे हैं, सेवेंथ सेगमेंट में, ठीक है। और एक थिक, या मैं कहूँ थिकर, जितने ओविडक्ट से इससे ज़्यादा, इससे ज़्यादा थिक और मीडियन कॉमन ओविडक्ट बनाते हैं, जिसे मैं कहती हूँ वजाइना, ठीक है। मतलब ये दोनों ओविडक्ट मिलकर, ओवरीऑल से मिलकर ओविडक्ट बने, ओविडक्ट से मिलकर वजाइना, राइट। अब ये वजाइना बाद में आगे चल के कहाँ खुलती है, एक लार्ज जेनाइटल पाउच के पीछे, ठीक है। एक स्लिट लाइक फीमेल गोनोपोर के थ्रू ये वहां पे खुलती है, और जो कि कहाँ पर लोकेट करता है, एट स्टर्नाइट पर, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये आगे जाकर खुल रही है कहाँ पर, ये गोनोफाइसिस है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, जेनाइटल पाउच है हमारा ये, इसके पीछे जाके ये हमारी खुलती है कौन सी, कॉमन ओविडक्ट या फिर वजाइना, दिख रही है सबको यहाँ पे। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारा वजाइना के बाद कौन सा पार्ट आएगा, वजाइना के बाद आते हैं हमारे जेनाइटल पाउच, जिनके पीछे ये वजाइना अभी खुली थी, राइट। तो जेनाइटल पाउच को मैं एक और नाम से जानती हूँ जो कि है गाइनेट्रियम, गाइनेट्रियम, ठीक है। तो चलिए इनकी बात करते हैं हम। तो गाइनेट्रियम की जब मैं बात करती हूँ तो ये ब्रॉड है और बोट शेप का है, ठीक है, बोट शेप्ड है। सेवेंथ स्टर्नाइट जो है वो फ्लोर बनाती है इस पाउच का, ठीक है। तो इस पाउच का जो फर्श है, जो फ्लोर है, वो कौन बना रही है, सेवेंथ स्टर्नाइट, ठीक है। अब एट्थ और नाइन्थ स्टर्नाइट जो है वो अंदर की तरफ टेलीस्कोप्ड होती हैं रूफ और साइड बनाने के लिए। रूफ एंड साइड्स के लिए कौन कौन सी हैं यहाँ पे, एट्थ एंड नाइन्थ स्टर्नाइट्स। ये याद रखना है हमें कौन सी स्टर्नाइट क्या बना रही है, ठीक है। अब जो पाउच है ये खुद ही डिविजिबल है एक जेनाइटल चैम्बर्स के अंदर फ्रंट साइड से, ठीक है। और यहाँ पर हम बोलेंगे ये जो पाउच है ये फ्रंट चैम्बर जो है क्या बनाता है, फ्रंट साइड से बनाता है जेनाइटल चैम्बर, ठीक है। और पीछे की साइड ये क्या बनाता है, बिहाइंड ये बनाता है ऊथिकल चैम्बर, ठीक है। तो ये चीज भी हम लिखेंगे, बिहाइंड ये बनाएगा ऊथिकल चैम्बर। यहाँ तक बात क्लियर है। अब ऊथिके जो होते हैं वो फॉर्म होते हैं ऊथिकल चैम्बर में, ठीक है। यहाँ पर क्या फॉर्म होंगे हमारे ऊथिके, यहाँ पर फॉर्म्ड होंगे, ठीक है, उसकी फॉर्मेशन होगी यहाँ पे। अब जो वजाइना और जो डक्ट है एसेसरी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड की, वो जेनाइटल चैम्बर में खुलती हैं, ठीक है। यहाँ पर आके खुलती हैं हमारी डक्ट, वजाइना, ये सारी डक्ट्स यहाँ पर आकर खुलती हैं। अब आते हैं आगे, जो पोस्टीरियर पार्ट होता है सेवन स्टर्नाइड का, वो डिवाइड हो जाता है दो लार्ज ओवल गाइनोवल्वुलर प्लेट्स में, ठीक है। मैंने यहाँ पे क्या बोला कि सेवन्थ स्टर्नाइड का जो पोस्टीरियर पार्ट है वो हमारा डिवाइड होता है, ठीक है। डिवाइड होने के बाद वो क्या बनाता है, डिवाइड होने के बाद बनाता है वो दो लार्ज एंड ओवल शेप के गाइनो वल्व्यूलर प्लेट्स, ठीक है। और इनको हम एक और नाम से जानते हैं which is apical lobe, apical lobes. यहाँ तक बात क्लियर है। अब आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद हमारे इसके अंदर कुछ ग्लैंड्स इन्वॉल्व होते हैं। ग्लैंड्स हमारा यहाँ पे हो जाएगा जैसे कोलेट्रल ग्लैंड्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये ग्लैंड, इसके बारे में काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं। तो कोलेट्रल ग्लैंड की जब मैं बात करती हूँ तो ये पेयर होते हैं वाइट कलर के और highly branch accessory reproductive glands के, जो कि जेनाइटल पाउच से, जेनाइटल पाउच से किस डायरेक्शन में लोकेट करते हैं, डॉर्सली लोकेट करते हैं, ठीक है। अब जो हमारे लेफ्ट ग्लैंड होता है वो लार्जर होता है। यहाँ पे जो हमारा लेफ्ट ग्लैंड होगा वो लार्जर होगा as compare to the righter one, ठीक है। राइट वन से ज़्यादा बड़ा होगा और ज़्यादा ओपेक होगा, लार्जर होगा एंड मोर ओपेक। यहाँ तक बात क्लियर है। अब जो सिक्रीशन होता है इन दोनों ग्लैंड्स का वो भी अलग-अलग होता है, ठीक है। उनकी डक्ट जो कि साथ में जुड़ी हुई होती हैं बट वो ओपन करती हैं जेनाइटल चैम्बर में एक कॉमन पोर के थ्रू। अब हम आते हैं नेक्स्ट पार्ट पर। नेक्स्ट पार्ट होता है इस सिस्टम का हमारा स्पर्माथीका।
स्पर्माथिका ये क्या करता है, चलिए देखते हैं। अब ये पेयर होते हैं छोटे छोटे स्ट्रक्चर्स के, ठीक है, छोटे से स्ट्रक्चर्स के जो कि क्लोजली कोलेट्रल ग्लैंड के पास लोकेट करते हैं। अब जो इसके अंदर भी लेफ्ट एंड राइट होता है, तो जब मैं लेफ्ट वाले स्पर्माथिका की बात करती हूँ तो ये लार्जर होता है, ठीक है, लार्जर पायरीफॉर्म सैक होता है, इसकी शेप होती है पायरीफॉर्म, जबकि जो राइट वन होता है वो छोटा होता है और नैरो डक्ट होती है, ठीक है। राइट वाला जो स्पर्मेथिका है वो स्मॉल होता है as compare to the left one, और साथ में बहुत ही ज़्यादा नैरो सैक होता है या डक्ट होती है। अब जो डक्ट होती है दोनों स्पर्मेथिका की, वो डिस्टली ज्वाइन करती है साथ में और ओपन होती है जेनाइटल चैम्बर में एक कॉमन पोर के थ्रू, जो कि लोकेट करती है स्पर्माथिकल पैपिला में। अब हम आते हैं लास्ट पार्ट में, जिसका नाम है यहाँ पे स्ट्रक्चर का क्या नाम होगा लास्ट का, एक्सटर्नल जेनिटेलिया। एक्सटर्नल जेनिटेलिया, या फिर मैं इसको कह सकती हूँ गोनेपोफाइसिस, ठीक है। इसके भी हम स्ट्रक्चर पार्ट फंक्शन देख लेते हैं। तीन पेयर होते हैं यहाँ पे, three pair of chitinous processes, तीन पेयर होते हैं जो कि ऊथिकल चैम्बर की रूफ से लटके हुए होते हैं कैविटी के अंदर, ठीक है। और इनको हम क्या बोलते हैं कि ये female cockroach के एक्सटर्नल जेनिटेलिया है। अब ये इनको हम और क्या बोल सकते हैं, इन प्रोसेसेस को हम एक और टर्म देते हैं which is called ovipositor, ovipositor processes, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये सर्व करते हैं ओवा को अरेंज करने में, एक नए न्यूली फॉर्म्ड ऊथिका को ओवा को उसके अंदर अरेंज करने में, और पॉसिबली हेल्प करते हैं ऊथिका को प्रॉपर शेप देने में। तो ये सारा फंक्शन था इन सारे स्ट्रक्चर्स का, जो कि एक हिस्सा है हमारे फीमेल reproductive सिस्टम का इन cockroach. तो यहाँ पर ये रहा हमारा स्पर्मेथिका जिसकी हमने बात की, ये हमारे कोलेट्रल ग्लैंड है लेफ्ट एंड राइट, एंड ये हमारा जेनाइटल चैम्बर हो गया, एंड इसका दूसरा हिस्सा वेस्टिबुलम, जिसको हम यहाँ पे क्या बोलेंगे, जेनाइटल चैम्बर के साथ साथ क्या किस हिस्से में टूटा था, जेनाइटल चैम्बर था एक, और एक हमारा था कौन सा, ऊथिकल चैम्बर, जिसको हमने यहाँ पे वेस्टिबुलम बोल दिया। ये दोनों क्या हैं, जेनाइटल पाउच के एक हिस्से हैं। देन हमने गोनापोफाइसिस भी पढ़ लिया, external genitalia, then common oviduct, हमने सारे स्ट्रक्चर्स अभी देखे। So this is the answer for this question.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।